हे दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों यहाँ पर डेली की तरह जो कि तीन बजे यहाँ पर मॉडल पेपर आपको सॉल्व कराया जाता है, है ना। ये टाइम जो निर्धारित है बिल्कुल निर्धारित है आपका, ठीक है। और <clears throat> चलिए चलिए आ रही है, सभी को मिल पा रही है। चलिए पहला क्वेश्चन दिया गया है कि धीरे धीरे में कौन सा समास है, बताइएगा जवाब इनमें से क्या हो जाएगा। धीरे धीरे में जो समास है आपका कौन सा है? द्वंद्व समास है भाई, अव्ययीभाव समास है। यहाँ पर देखिए काफी लोग जवाब दे रहे हैं, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर या ए नंबर। तो देखिए बहुत लोग जवाब दे रहे हैं ए नंबर, लेकिन काफी लोग जवाब दे रहे हैं यहाँ पर आपका बी नंबर। मतलब ये है कि डाउट सभी लोगों को है। देखिए यहाँ पर आपका जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, इसमें है अव्ययी भाव समास है। क्या है? अव्ययी भाव समास। अव्ययी भाव समास मतलब ये हो गया कि यहाँ पर एक संज्ञा आपका होती होती है, प्रधान भी होता है। तो यहाँ पर देखिए जो आपका दिया है धीरे और धीरे, ये क्या है, द्विरुक्ति आपका है। जैसे दिनों दिन, क्या हो गया, दिनों दिन हो गया, दिनों दिन, रातों रात, धड़ाधड़, है ना। ये जब वर्ण होते हैं, जब एक ही जैसे वर्ण मिले, वो आपके अव्ययी भाव समास में होते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, धनुष बाण में किस तरह का समास आपका दिया गया है। टू को ऑप्शन में से क्या हो जाएगा, तो देखिए धनुर्बाण दिया गया, धनुर्बाण, इनमें से आपका आंसर क्या हो जाएगा, टू को ऑप्शन डी बनेगा या डी बन, डी बनेगा या सी बनेगा, कौन सा हो सकता है। चलिए ऑप्शन आ रहा है टू, टू का जो ऑप्शन आ रहा है डी नंबर, बिल्कुल सही जवाब आया है। यहाँ पर द्वंद्व समास हो जाएगा, धनुष और बाण, है ना, धनुष और बाण, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर राइट हो जाएगा। जैसे होता है राम लक्ष्मण, राम और लक्ष्मण, इस प्रकार से ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है इनमें से शत्रु का पर्यायवाची शब्द आपका कौन सा नहीं है। शत्रु का पर्यायवाची शब्द आपका नहीं है, थ्री का ऑप्शन देखेगा तो देखिए शत्रु का पर्यायवाची यहाँ पर होता क्या है, यहाँ पर आपका होता है अरि तो होता ही होता है, साथ में रिप होता है और आपका बैरी भी होता है, लेकिन अहि नहीं होता है। क्या अहि नहीं होता है, तो आपका जवाब क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका ए नंबर आपका हो जाएगा, ठीक है। ये होता किसका है, तो अहि होता है सांप का। किसका होता है साथियों, ये होता है आपके सांप का होता है, याद रखिए। इसका ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर राइट हो जाएगा, ठीक है। वीडियो को भी लाइक शेयर कर दीजिएगा, थोड़ा सा टाइम निकाल कर एक बार वीडियो को भी लाइक शेयर कर दिया करें जैसे आप लोग देखते हैं, ठीक है। चलिए कह रहे कौन सा शब्द इंद्र का पर्यायवाची नहीं है, इंद्र का पर्यायवाची नहीं है, तो इंद्र का पर्यायवाची पुरंदर होता है, इंद्र का पर्यायवाची शक्र भी होता है और इंद्र का पर्यायवाची मधवा भी होता है, लेकिन यहाँ पर आपका गणाधिप जो है ये नहीं होता है, है ना। यहाँ पर जो आपका आंसर है वो आपका डी नंबर ये आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है स्पर्श का विलोम शब्द में से क्या हो जाएगा, तो भाई इसमें से क्या लगाना है आपको, आ लगाना है बस, इसका विलोम शब्द आपका हो जाएगा आ स्पर्श हो जाएगा। कौन सा, यहाँ पर आंसर जो आपका है वो आपका डी नंबर, ठीक है। जल्दीबाजी में यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये वाला सा है और यहाँ पर ये सा है और इसमें ये सा है, तो आपका आंसर डी वाला ही लगाइएगा, बी नंबर मत लगाइएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि ध्वंस शब्द का विलोम शब्द क्या है, ध्वंस शब्द का विलोम इनमें से बताना है सिक्स नंबर में। तो यहाँ पर देखिए ध्वंस मतलब क्या होता है, जब कोई चीज क्या होती है खराब हो जाती है, बेकार हो जाती है, है ना। मान लीजिए कोई घर है और ध्वंस मतलब क्या हो गया, गिरा दिया गया, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, उसका निर्माण कर दीजिए, अर्थात ध्वंस का विलोम क्या बनेगा, यहाँ पर निर्माण हो जाएगा, निर्माण हो जाएगा। क्लियर हो गया है। चलिए यहाँ पर देखो तुल्य का अतुल्य होता है और प्राकृतिक का विलोम प्राकृतिक का विलोम क्या होता है? कृत्रिम होता है। तो याद रखिए प्राकृतिक वाला नोट करिए क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, 2021 में ये पूछा जा रहा है, ठीक है। तो याद रखिए आपका प्राकृतिक और प्राकृतिक का क्या होता है? कृत्रिम होता है। क्या होता है? कृत्रिम होता है। तो इस पॉइंट को भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आपका तत्सम नहीं है? कौन सा शब्द आपका तत्सम नहीं है सेवन नंबर में? तो देखो यहाँ पर दिया गया तत्सम आपका कपाट दिया गया है। क्या कपाट मतलब ये सही दिया गया तत्सम, क्यों? क्योंकि ये होता है किवाड़ का होता है। यहाँ पर दिया कीटक, और कीटक मतलब होता है क्या? कीड़ा होता है, ये भी सही दिया गया है। यहाँ पर दिया कूची, और कूची ये देखिए कुर्चिका होता है, अर्थात इसका जो तत्सम बनता है वो होता है कुर्चिका। क्या होता है? कुर्चिका, ऐसे लिखेंगे कुर्चिका, इस प्रकार से लिखेंगे। मतलब ये जो आपका तद्भव दिया गया था ये तत्सम नहीं था, इसका तत्सम होता है कुर्चिका होता है, वो भी कूची का होता है। कुम्हार का होता है कुंभकार होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर आपका सी आपका गलत दिया गया था। अगला क्वेश्चन दिया गया है, लवण का तद्भव शब्द क्या होता है? चलिए यहाँ पर देखते हैं इस प्रश्न का जवाब इनमें से क्या देंगे। लवण का जो आपका तद्भव होता है क्या हो जाता है? ए नंबर देना है या बी नंबर हो जाएगा या सी नंबर होगा। चलिए काफी लोग यहाँ पर जवाब दे रहे हैं। देखिए कह रहे हैं आपका नोन, कुछ लोग लवण भी कह रहे हैं, कुछ लोग यहाँ पर नमक भी कह रहे हैं। चलिए क्या हो जाएगा? ऑप्शन आ रहा है आपका ए नंबर और सी नंबर। इसका जो जवाब बनेगा, इसका जवाब जो बनेगा वो आपका बनेगा यहाँ पर आपका ए नंबर। याद रखिए इसका आंसर आपका राइट आंसर बनेगा ए नंबर। नोन होता है क्या? नोन होता है, नोन होता है। जो लोग यहाँ पर आपका कह सकते हैं लवण का लवंग कह रहे हैं वो होता है आपका लौंग का होता है। क्या होता है? लौंग का होता है। तो इस कारण से ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर राइट हो जाएगा। क्लियर है ना? यहाँ पर नमक जो दिया है और क्षार दिया है ये इसके क्या है? समानार्थी आपके हैं, ठीक है। क्लियर हो गया है। चलिए यहाँ पर आगे जो लोग यहाँ पर सोचे, यहाँ पर जो होता है ला और बिंदी होती है, ऊपर बिंदी होती है, इस बिंदी सी होती है, और फिर इसके बाद क्या होता है? गा होता है, वो होता है लौंग का। क्या होता है वो? वो लौंग का होता है जिसमें बिंदी होती है, इसमें बिंदी आपकी नहीं है, है ना। तो यहाँ पर आपका अड़ा है और यहाँ पर आपका गा दिया गया है, तो दोनों में अंतर याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, दो या दो से अधिक अत्यंत समीपस्थ वर्णों की मेल से जो परिवर्तन होता है उसे क्या कहा जाता है। चलिए नाइन का ऑप्शन दीजिएगा, नाइन का ऑप्शन आ रहा है ए नंबर और काफी लोग यहाँ पर डी नंबर दे रहे हैं। तो देखिए कह रहा है दो या दो से अधिक समीपस्थ वर्णों के मेल से, और जब वर्ण की बात करें तो आपको लगाना है यहाँ पर संधि, ना कि संधि विच्छेद। क्या करेंगे, यहाँ पर संधि की परिभाषा दी गई है, संधि विच्छेद की बात नहीं की गई है, क्योंकि यहाँ पर वर्णों का मेल हो रहा है तो भाई विच्छेद कैसे कर सकते हैं, विच्छेद नहीं होगा, यहाँ पर होगा आपका संधि, अर्थात उसका होगा जोड़ होगा। समझ में आ गया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, संहार का संधि विच्छेद इनमें से क्या बनेगा। संहार का संधि विच्छेद इनमें से राइट क्या हो जाएगा आपका जवाब, इनमें से क्या बनेगा दस नंबर में। तो देखिए दस की अगर हम बात करते हैं तो हमने बताया था ये जो बिंदी होती है ये माँ में ही रहेगा, लेकिन माँ का जो कन्वर्ट होगा ये इस वाले माँ में हो जाएगा समधनहार अर्थात संहार। ऑप्शन बना यहाँ पर आपका सी नंबर, डी नंबर आपका राइट हो जाएगा, डी नंबर, ठीक है। व्यंजन संधि आपकी है और इसका मतलब होता है संहार, मतलब होता है संपूर्ण विनाश कर दिया गया। क्या संहार का मतलब होता है संपूर्ण विनाश। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाले को क्या कहते हैं? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा अंतेवासी बोलते हैं। क्या? अंतेवासी, इसका ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया है, उच्च कुल में पैदा व्यक्ति, उच्च कुल में पैदा व्यक्ति को क्या कहते हैं? जो उच्च कुल में पैदा होता है याद रखिए उसे हम लोग बोलते हैं क्या? यहाँ पर आंसर आ रहा है डी नंबर, बिल्कुल सही है। याद रखिए जिन लोगों ने यहाँ पर डी नंबर दिया है बिल्कुल राइट हो जाएगा। कुलीन बोलते हैं, क्या? कुलीन बोलते हैं। अब आप लोग धनी और श्रेष्ठ यह मत बोल दीजिएगा, है ना। अगर कोई उच्च कुल में पैदा होता है तो उसे हम लोग कुलीन कहते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा, जो एक जा, ही जाति में या एक ही वर्ण के लोगों को जो बोलते हैं, मतलब एक ही जाति या एक ही वर्ण के लोगों को बोलते हैं सवर्ण, ठीक है। सवर्ण जो बोला जाता है जब एक ही जाति के हों, है ना, जैसे कुशवाहा कुशवाहा हो गए, पंडित पंडित हो गए, यादव यादव हो गए, मोदी मोदी हो गए, योगी योगी हो गए, मतलब समझ रहे हो जो जात से होते हैं, अगर सेम कास्ट हो गई वो होते हैं सवर्ण, है ना। तो यहां पर आंसर बनेगा आपका डी नंबर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि आधे अंधे के हाथ बटे लगना मुहावरे का अर्थ इनमें से क्या हो जाएगा। चलिए यहां पर जवाब दीजिएगा कि अंधे के हाथ बटे लगना मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा। तो तेरह का ऑप्शन है आपका बी नंबर है, किसी अयोग्य व्यक्ति को महत्वपूर्ण वस्तु प्राप्त हो जाना, ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका बी नंबर। जैसे कि पढ़ाई तो हमने एक भी नहीं किया लेकिन हमें मिल गई यहाँ पर लेखपाल की नौकरी, है ना, योग्यता नहीं थी लेकिन क्या हुआ, मिल गई। तो यहाँ पर क्या हुआ, अंधे के हाथ बटे लगना, ऑप्शन क्या बनेगा बी नंबर। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि गांठ का पूरा मुहावरे का अभिप्राय क्या होता है। गांठ का पूरा मुहावरे का अर्थ इनमें से क्या हो जाएगा चौदह नंबर में। चलिए मालदार क्या होता है भाई, गांठ का पूरा मतलब होता है मालदार। यहां पर जो आपका आंसर है वो आपका हो जाएगा डी नंबर, इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य आपको पहचानना है। यहां पर शुद्ध वाक्य आपका कौन सा हो जाएगा। चलिए वह कितना घृणित दृश्य है। अच्छा ये बताइए, जब कोई घृणित दृश्य होता है तो उसमें क्या वाह लगाने की जरूरत थी क्या? नहीं थी ना। यहां पर देखिए छी कितना घृणित दृश्य है, मतलब जो घृणित दृश्य आपका है वो छी के लायक होता है, मतलब आपका जवाब जो है वो आपका सी नंबर है, यहां पर राइट हो जाएगा। क्लियर हो गया है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया है, शब्दानुक्रम में सही वाक्य आपको बताना है, जवाब सही क्या हो जाएगा। चलिए इतनी तेज बोलते हैं कहीं ऐसा ना हो किसी दिन <laughs> आवाज ही हमारी आप लोगों के पास पहुंच जाए निकल के। चलिए बताइएगा शब्दानुक्रम में सही वाक्य इनमें से क्या हो जाएगा। सोलह नंबर का सोलह का ऑप्शन क्या हो जाएगा, वह गरीब आदमी था, वह आदमी गरीब था। चलिए क्या हो जाएगा यहां पर देखिए ऑप्शन जो आपका बी है, वह आदमी गरीब था, यहां पर आंसर क्या होता है आपका बी नंबर है, यहां पर राइट हो जाएगा। क्लियर है, ये आपका सही होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि इसमें से कौन पुल्लिंग आपका नहीं है, इनमें से कौन पुल्लिंग आपका नहीं है। बचपन कैसा है, है ना, बचपन कैसा है, हमने बताया था ट्रिक होती है कैसा और कैसी, मतलब अगर आंसर आपका कैसा से आता है तो आपका पुल्लिंग होगा, और अगर आपके कैसी से आती है तो आपका स्त्रीलिंग हो जाएगा। वायु कैसी है, वायु कैसी है तो आपको पता चल गया स्त्रीलिंग हो गया, मतलब ऑप्शन बन जाएगा बी। बचपन कैसा है, समुद्र कैसा है, कंबल कैसा है, ये तो बोलेंगे, ऑप्शन बनेगा बी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है कि गौ शब्द का वचन पहचान बताना है।
गौ शब्द का वचन पहचानिए। यहाँ पर गौ जो है ये एक वचन है या आपका बहुवचन है। चलिए यहाँ पर जवाब दीजिए अट्ठारह नंबर में। काफी लोग यहाँ पर कह सकते हैं कि इस क्वेश्चन का जवाब भी नहीं दे पाएंगे। चलिए ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर सी नंबर सदा एक वचन, कुछ लोग यहाँ पर एक वचन दे रहे हैं। देखो यहाँ पर जो आंसर बनेगा कि गौ शब्द का होता है एक वचन होता है, इसका ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर आपका राइट हो जाएगा, जिसका आशय होता है गाय। क्या होता है? गाय। अच्छा, इसका बहुवचन बनेगा क्या? देखिए एक वचन जो गौ दिया है वो आपका एक वचन है। सदा एक वचन लगाने का मतलब क्या होता है? सदा मतलब ये होता है कि उसका बहुवचन नहीं बन सकता है। तो ये बताओ गौ का जो बहुवचन बनता है क्या बनता है? गौवें बनता है। क्या बनता है? गौवें बनता है। और गौवें अगर बन रहा है तो भाई साहब ये सदा एक वचन कैसे हो सकता है? नहीं होगा ना। मतलब इसका बहुवचन होता है, गाँव का होता है गौवें, मतलब इसका आंसर भी होगा कि ये जो लिखा था वो आपका एक वचन दिया गया था। समझ में आ गया होगा, उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। चलिए अगला क्वेश्चन कि क्रियापरक व्याकरणिक कोटि को चिन्हित कीजिएगा। क्रियापरक व्याकरणिक कोटि को चिन्हित करना है और यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? जो आपके कारक हैं, क्या है भाई? क्रिया व्याकरणिक कोटि कारक होते हैं। याद रखिए परिभाषा ही नोट कर लीजिएगा कि व्याकरण की वह कोटि जिसमें क्रिया निहित हो वो कारक कहलाती है। कारक का मतलब होता है कार्य करने वाला या क्रिया को पूरी तरह करने में किसी न किसी भूमिका निभाने वाला। ठीक है, इस कारण से यहां पर आपका ए नंबर राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन दिया है निम्नलिखित में से शुद्ध आपका शब्द आपका कौन सा है? शुद्ध शब्द क्या बन जाएगा? और बीस का जवाब देना है। चलिए बहुत अच्छे। अंत्याक्षरी, यहां पर देखिए अंत्याक्षरी जो आपका है कौन सा बनेगा? सी नंबर या बी नंबर, कौन सा बनेगा? चलिए यहां पर देखिए आपका जवाब बी हो जाएगा, अंत्याक्षरी ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर यहां पर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से शुद्ध रूप आपका कौन सा है? शुद्ध रूप इनमें से क्या हो जाएगा? इक्कीस नंबर में प्रदर्शनी आ रहा है, बिल्कुल जवाब सही है बी नंबर है, प्रदर्शनी इस प्रकार से होगा। यहां पर देखिए बहुत लोग यहां पर डी दिए हैं, तो भैया प्रदर्शनी इस प्रकार से होगा ना, यहां पर आंसर बी वाला होगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द हंस की जगह प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है? चलिए हंस की जगह प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है। यहां पर देखिए हंस की जगह प्रयुक्त नहीं कर सकते, इसका मतलब अनेकार्थी। यहां पर आपका सूर्य है, योगी है, श्वेत है, लेकिन अमृत को हंस की जगह प्रयुक्त नहीं कर सकते हैं। ऑप्शन है आपका डी नंबर। मतलब यह हुआ कि यहां पर हंस के जो पर्याय हैं वो सूर्य हो जाएगा, योगी हो जाएगा, श्वेत हो जाएगा, लेकिन अमृत नहीं हो जाएगा। क्लियर है ना? यह अनेकार्थी में आपका आता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर गद्यांश दिया गया है और ये संपत्ति के बारे में दिया गया है, इसको हम स्किप कर देते हैं, है ना। और अगर इससे जरूरत वाला क्वेश्चन निकलेगा तो हम निकाल देंगे। चलिए इस क्वेश्चन में आपका नहीं था, इसको आपको समझना था और आसानी से इसको क्वेश्चन निकालना था। चलिए यहाँ पर जवाब देना, देखो परेशान मत होइए, एग्जाम के समय हम आपको गद्यांश करा देते हैं, ठीक है। गद्यांश सरल होते हैं, आराम से कर सकते हैं, फिर भी हम आपको करा देते हैं, ठीक है।
चलिए यहाँ पर देखो दिया गया है हड़प्पा सभ्यता के एक स्थल लोथल की खुदाई किसके नेतृत्व में की गई थी? तो ये बताइएगा कि जो लोथल की खुदाई की गई थी वो किसके यहाँ पर कह सकते हैं कैसे नेतृत्व में की गई थी। तो ये है आपके कौन है आपके? दयाराम साहनी हो जाएगा क्या? हड़प्पा हड़प्पा सभ्यता के स्थल लोथल की खुदाई, लोथल की खुदाई जो किया था आपके एस आर राव ने किया था। यहाँ पर जो आंसर है वो आपका सी हो जाएगा कि हड़प्पा सभ्यता के आने वाला जो लोथल है, लोथल लोथल की खुदाई किया था एस आर राव। हड़प्पा की बात नहीं कह रहा है, जल्दीबाजी में गलती मत करिएगा। इसका ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर राइट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर जो लोथल है अर्थात लोथल है कहाँ पड़ता है? गुजरात के अहमदाबाद जिले के एक गांव पड़ता है सरगवाला गांव, वहां के समीप पड़ता है ये जगह। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से किस शासक की मृत्यु उसके पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरा गिरकर आपकी हुई थी? तो पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरकर हुई थी आपके हुमायूं की, तो ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर डी नंबर राइट हो जाएगा। चलिए इनके बारे में इतना जानते हैं कि ज्यादा डिस्क्राइब करने की जरूरत है नहीं है। कह रहा चंद्रशेखर आजाद मुठभेड़ में कहां पर शहीद हुए थे? चंद्रशेखर आजाद मुठभेड़ में कहां पर शहीद हुए थे? चलिए वाह, क्या आज बहुत अच्छे कमेंट आ रहे हैं सभी लोगों के जवाब, लगभग सब जितने लोग जुड़े हैं लगभग सभी के कमेंट आ रहे हैं। चलिए टेस्ट पेपर मतलब ठीक ठाक लग रहा होगा। चलिए बताइएगा चंद्रशेखर आजाद मुठभेड़ में कहां पर शहीद हुए थे? यहां पर आंसर आपका जवाब हो जाएगा बी नंबर आपकी इलाहाबाद में। कहां पर? इलाहाबाद में। इसीलिए आपको पता है कि यहां पर जो आपके 27 फरवरी 1931, क्या 27 फरवरी 1931 इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क में पुलिस के साथ मुठभेड़ में चंद्रशेखर आजाद शहीद हो गए थे, है ना। अब यहां पर पता है इसलिए अल्फ्रेड पार्क के नाम से जाना जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से द इंडिपेंडेंट समाचार पत्र इंडिका के जो संस्था पत्रिका के जो संपादक थे वो आपके कौन? द इंडिपेंडेंट समाचार पत्र या पत्रिका के जो संस्थापक थे वो आपके कौन थे? यहाँ पर आंसर डी हो जाएगा मोतीलाल नेहरू। क्या हो जाएगा? मोतीलाल नेहरू। इसका ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर राइट हो जाएगा, ठीक है। जो कि आपके 9 फरवरी, क्या 9 फरवरी, 9 फरवरी 1919 को, 1919 को इलाहाबाद से प्रकाशित होती थी, ठीक है। चलिए, और जो अंग्रेज थे, अंग्रेजों ने क्या कर दिया, आपके दमन कर दिया। दो साल बाद इसे बंद करना पड़ा था। जो ये द इंडिपेंडेंस पत्र है दो साल बाद बंद हो गया था अंग्रेजों की वजह से। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान 1932 में ग्रेट ब्रिटेन के किस प्रधानमंत्री ने सांप्रदायिक पुरस्कार की घोषणा की थी? तो सांप्रदायिक पुरस्कार की जो घोषणा किया वो किसने किया था? यहां पर आंसर आपका राइट क्या हो जाएगा? तो देखिए पचपन का ऑप्शन बनेगा यहां पर आपका डी नंबर है। ये थी आपके James Ramsay MacDonald, James Ramsay MacDonald, इसका ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर राइट हो जाएगा, ठीक है। ये आपके ग्रेट ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे आपके 1932 के समय, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? भारत का सबसे ऊंचा बांध इनमें से कौन हो जाएगा?
ये कौन सा है छप्पन में? ऑप्शन में आपका बी नंबर टिहरी बाँध है। कौन सा भाई? ये टिहरी बाँध है जो कि आपका ये भारत का सबसे ऊँचा क्या है? आपका बाँध है। ऑप्शन बने आपका बी नंबर, ठीक है। ये भागीरथी नदी पर है जो कि उत्तराखंड में आपका बना हुआ है और इससे जल विद्युत क्षमता लगभग 1000 मेगावाट की इसे आ, कह सकते हैं, ठीक है। और ये विश्व का आठवां ऊँचा बाँध है, ये विश्व का आठवां ऊंचाई वाला बाँध है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि जोजिला दर्रा किसे जोड़ता है? जोजिला दर्रा किसे जोड़ता है? यहाँ पर सत्तावन नंबर में जोजिला दर्रा आपके लेह और श्रीनगर को जोड़ता है। ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर है, लेह और श्रीनगर को जोड़ता है, ठीक है। चलिए लेह और श्रीनगर हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन दिया है, इनमें से कौन सी नदी भारत में दक्षिण दिशा में नहीं बहती है? दक्षिण दिशा में नहीं बहती, इसका मतलब है कि आपके कहां पर इस साइड को नहीं बहती है, कौन सी? यहाँ पर नर्मदा, साबरमती, लूनी और कृष्णा। जवाब हो जाएगा यहाँ पर आपका डी नंबर, जो कृष्णा नदी है ये आपके दक्षिण को नहीं बहती है, ये तो बहती है आपके बंगाल की खाड़ी की तरफ बहती है, ठीक है। ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है कि भारत के तीन महत्वपूर्ण नदियों का स्रोत हिमालय स्थित मानसरोवर झील के निकट है, बताइए कि यह कौन सी नदियां हैं? तो देखिए यहाँ पर जो आपके ब्रह्मपुत्र हैं और सतलुज हैं और आपका सिंधु नदी है, मतलब ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर है यहाँ पर राइट हो जाएगा। और आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा देश कुल क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में पांचवें स्थान पर है? ये बताइए पांचवें स्थान पर है जो कि क्षेत्रफल के हिसाब में, आप बताइए कि आपका जवाब क्या हो जाएगा। मतलब आप लोगों ने हमेशा पढ़ते रहे हो कि रूस सबसे बड़ा है, इसके बाद है आपका कनाडा, कनाडा के बाद है चाइना, चाइना के बाद है आपका यूएसए और यूएसए के बाद है आपका कौन सा, ये बताइए जल्दी से, ब्राजील। याद रखिए यहाँ पर जो 60 नंबर है, 60 का आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर ब्राजील हो जाएगा, इसका ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया तो भाई बहुत दूर है, ये तो सातवें नंबर में पहुंच जाता है, बहुत दूर, ये तो महाद्वीप में आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है भारत का संविधान संविधान सभा द्वारा में अपनाया गया और 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। तो जो अपनाया गया था ये कब अपनाया गया, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, आंसर बनेगा आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया, या तो अंगीकृत किया गया, कई नाम से जान सकते हैं, अंगीकृत करना, अपनाया गया, ये नाम से जान सकते हैं, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है कि कौन सी अनुसूची के तहत अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में प्रावधान है। Very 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 IMP question है 2022 के लिए, ये क्वेश्चन वेरी वेरी आईएमपी है, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहां पर जो आपका आंसर है बासठ का ऑप्शन बनेगा यहां पर बी नंबर है, जो पांचवी अनुसूची है, कौन, जो पांचवी अनुसूची है इसमें से बताया गया है। वहीं पर छठी अनुसूची में क्या बताया गया है, छठी अनुसूची में बताया गया है कि जो असम है, मेघालय है, त्रिपुरा और मिजोरम, ये चार राज्य हैं, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम की जनजातियों के संबंध के बारे में अलग से प्रावधान यहां पर किया गया है। आठवीं अनुसूची तो आप लोग जानते हैं कि 22 भाषाओं का जिक्र किया गया है। चलिए, और चौथी अनुसूची क्या है, चौथी अनुसूची में राज्यसभा की सीटों के आवंटन का उपबंध किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि इनमें से कौन सा भारत में बैंकिंग क्षेत्र में महत्वपूर्ण सुधारों से एक नहीं है।
देखिए बैंकिंग क्षेत्र के महत्वपूर्ण सुधारों में नहीं है। यहाँ पर देखिए आपका जवाब हो जाएगा सी नंबर, नई पीढ़ी बैंक। नई पीढ़ी बैंक ये बैंकिंग क्षेत्र में महत्वपूर्ण सुधारों से नहीं है। यहाँ पर जवाब हो जाएगा, सॉरी माफ करिए, माफ करिए, एक, एक मिनट, एक मिनट रुकिए। घटी हुई सीआरआर और एलआर ब्याज दर कर नई पीढ़ी, यहाँ पर देखिए इसका ऑप्शन डी हो जाएगा वर्धित एसएलआर। इसका जो आंसर है वो आपका डी हो जाएगा, वर्धित एसएलआर, जिसे बोलते हैं सर्वाधिक तरलता अनुपात। क्या बोलते हैं? सर्वाधिक तरलता अनुपात के अंतर्गत बैंक ने अपने डिमांड और लायबिलिटी के तहत यहाँ पर कह सकते हैं इसका आंसर आपका डी नंबर नोट करना है, डी नंबर होगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़िए। कह रहे केंद्र सरकार के विकास व्यय में शामिल नहीं है, केंद्र सरकार के विकास व्यय में शामिल नहीं है कौन सा यहाँ पर? तो देखिए चौसठ का ऑप्शन क्या हो जाएगा, चौसठ का ऑप्शन देखिए सामाजिक सामुदायिक सेवाओं पर व्यय, राज्यों के लिए अनुदान हो जाएगा, आर्थिक सेवाओं पर व्यय, लेकिन रक्षा व्यय ये नहीं है। ऑप्शन इसका आपका सी नंबर राइट हो जाएगा। ये क्लास आपकी चलती है डेली आपको तीन बजे चलती है, ठीक है। ये क्लास आपकी डेली तीन बजे आपकी चलती है, तो आप लोग तीन बजे से ही आप लोग आया करें। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया है कि बिजली के करंट का एसआई यूनिट क्या होता है। बिजली के करंट का एसआई यूनिट पूछा गया है, और एसआई यूनिट क्या होता है, एम्पियर होता है। क्या होता है? एम्पियर होता है, याद रखिए एम्पियर होता है। वहीं पर वाट की अगर बात करते हैं तो वाट मतलब शक्तिमान वाट लगा देता था, तो यहाँ पर वाट का मात्रक होता है शक्ति होता है, है ना। वोल्ट का क्या होता है, वोल्ट का होता है विद्युत विभव या विभवांतर या विद्युत वाहक बोल सकते हैं, ठीक है। कैंडला तो आप लोग जानते हैं ज्योति तीव्रता जिसे बोलते हैं दीप्त तीव्रता, ठीक है। और एम्पियर का हो जाएगा यहाँ पर आपका बिजली का करंट। आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है, जंग लगने पर लोहे का जो भार होता है ये घट जाता है या बढ़ जाता है या सेम रहता है, कोई परिवर्तन ही नहीं होता है। चलिए क्या होता है, चलिए कह रहे हैं घट जाता है। अच्छा आ, अच्छा कोई साइकिल है, मान लो कह रहे हो आप सभी लोग कि घट जाता है, तो ये बताइए कोई साइकिल है और उसमें जंग लग जाएगा तो आप बताइए वो उसका भार बढ़ जाएगा कि घट जाएगा, बताइए। आप लोग ए लगा रहे हैं तो बताइए क्या हो जाएगा, बढ़ जाता है। चलिए इंक्रीज होता है, मतलब आपकी बात हमें मानना पड़ेगा। चलिए कुछ लोग अपना जवाब बदलने लगे हैं लग रहा है। देखो भाई यहाँ पर छाछठ का आंसर बनेगा, यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा कौन सा, ए नंबर ही हो जाएगा, बढ़ता है। क्या होता है, बढ़ता है। अब बढ़ता कैसे है, बढ़ता कैसे है, क्या होता है, जिससे आपका ये लोहा है, मान लीजिए ये साइकिल है, या मान लीजिए कोई भी आपकी ये चिंटू की साइकिल है, अब इसमें क्या हो जाएगा, ये ऑक्सीजन आपका आता है, ऑक्सीजन क्या करता है, ये ऑब्जर्व कर लेता है, अपने अंदर कर लेता है। तो इसमें क्या होती है, नमी होती है, नमी की वजह से क्या होता है कि इसकी जो क्षमता होती है वो तो कमजोर होती है, लेकिन इसका भार बढ़ जाता है क्योंकि ऑक्सीजन इससे क्या करता है, ऑक्सीकरण कर लेता है, इस कारण क्या होता है, बढ़ जाता है, लेकिन इसकी जो कैपेसिटी होती है वो कम हो जाती है, ठीक है ना। तो आपको जवाब देना है यहाँ पर नंबर बिल्कुल सही है, आपका कॉन्फिडेंस बिल्कुल से दमदार था। यहाँ पर आंसर आपका ए हो जाएगा, नमी के कारण बढ़ जाता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन्स पीयूष ग्रंथि से स्रावित नहीं होता है। पीयूष ग्रंथि को पिट्यूटरी ग्रंथि कहते हैं, है ना, मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। तो आपको देखिए यहाँ पर जो होता है आपका प्रोलेक्टिन और आपकी ऑक्सीटोसिन और आपका वेसोसिन। लेकिन जो दिया गया है सेक्रेटिन, क्या दिया है? जो सेक्रेटिन होता है ये एक आती हार्मोन्स है, ठीक है। क्या होता है? आती हार्मोन्स होता है। यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। ये सेल से स्रावित होता है, जो सेल्स होती हैं, कोशिकाएं होती हैं, वहां से स्रावित होता है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा जीवाणु जनित रोग है? कौन सा जीवाणु जनित रोग आपका है अड़सठ नंबर में? तो देखो जीवाणु जनित दिया गया है, तो यहां पर आंसर क्या होगा? चलिए, जो कुष्ठ रोग होता है, क्या जो आपका कुष्ठ रोग होता है ये माइक्रो माइक्रोबैक्टीरियम लेपी नामक जीवाणु से फैलता है। तो ये संक्रामक रोग होता है जो लंबे समय तक रोगी के संपर्क में अगर रहा जाए तो ये फैल जाएगा। तो आंसर आपका हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि विडाल परीक्षण किसके लिए किया जाता है? विडाल परीक्षण किसके लिए किया जाता है? यहां पर जवाब क्या हो जाएगा? चलिए, मेरे कमेंट जा रहे हैं, कोई बताएगा तो जी हाँ, आपके कमेंट पूरी तरीके से दिख रहे हैं, निखार भरे हैं, है ना। चलिए, यहां पर जवाब हो जाए कौन सा भी ऑप्शन आ रहा है बी नंबर, कह रहे हैं मलेरिया के लिए होता है। विडाल टेस्ट जो होता है ये मलेरिया के लिए होता है। तो आपका आंसर आपका याद रखिए टाइफाइड का होता है। किसका होता है? टाइफाइड का होता है। नोट कर लीजिएगा, विडाल परीक्षण जो होता है वो टाइफाइड के लिए होता है, मलेरिया के लिए नहीं होता है, टाइफाइड के लिए होता है। ऑप्शन बनेगा आपका यहाँ पर सी नंबर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि उत्तर प्रदेश में कौन से शहर को चर्मोद्योग की राजधानी के रूप में जाना जाता है? तो आपके यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर आपके कानपुर को जाना जाता है, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा है सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से यहां पर आपको सुमेलित करना है। यहां पर दिया है पशु मेला, बताइए कहां लगता है? पशु मेला लगता है आपके बटेश्वर में। ध्रुपद मेला कहां लगता है? पशु मेला जो लगता है ये लगता है आपके बटेश्वर में, लेकिन ध्रुपद मेला जो लगता है ये कहां लगता है? ध्रुपद मेला, तो ध्रुपद मेला लगेगा कहां पर भाई आपके, जल्दी से बताइए। वाराणसी में लगेगा, इसका आपका फोर होगा, इसका थ्री हो गया। गोविंद साहब मेला आपके अंबेडकर नगर में हो जाएगा तो इसका दो हो जाएगा। और माघ मेला लगता है आपके इलाहाबाद में, तो इसका वन हो जाएगा। तीन चार दो एक, तीन चार दो एक, तीन चार दो एक, मतलब ऑप्शन ए नंबर ही यहां पर आपका राइट हो गया। अच्छा, देखा जाए उत्तर प्रदेश में प्रतिवर्ष मेले कितने लगते हैं तो 250 मेले पूरे पूरे उत्तर प्रदेश में एक वर्ष में लगते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। मतलब प्रति वर्ष लगभग देखा जाए तो आपके दो सौ, सॉरी, बाईस सौ पचास मेले का आयोजन किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, एक पॉइंट और बता दीजिए सबसे कम कहां लगते हैं। एक पॉइंट और बताइएगा कि सबसे कम मेले जो लगते हैं कहां लगते हैं, ये बता दीजिएगा। चलिए, सबसे कम मेले जो लगते हैं वो कहां लगते हैं? सबसे ज्यादा कह रहे हैं मथुरा में लगते हैं, हमने सबसे ज्यादा नहीं पूछा है, सबसे कम पूछा है तो सबसे कम है आपके पीलीभीत में, याद रखिए सबसे कम होते हैं आपके पीलीभीत में लगते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है सितंबर 2021 में किसके द्वारा national single window system launch किया गया? ये क्वेश्चन I MP याद रखिएगा कि national single window system launch किया गया, यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? तो आंसर आपका बहत्तर का बनेगा सी नंबर है, पीयूष गोयल के द्वारा शुरू किया गया था, यहां पर आंसर आपका सी नंबर राइट हो जाएगा। यह एकल खिड़की पोर्टल है जो सरकार के आवश्यक अनुमोदन और निवेशकों के लिए वन वन शॉप, ये कह सकते हैं वन स्टॉप शॉप के रूप में कार्य करता है। यहाँ पर आंसर आपका सी नंबर राइट हो जाएगा। क्लियर है? इस पोर्टल को इन्वेस्ट इंडिया तथा उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया था। किसके द्वारा? इन्वेस्ट इंडिया और उद्योग आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग के द्वारा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि वर्ष 2021 में 20 से 26 दिसंबर के मध्य वाणिज्यिक मंत्रालय के द्वारा कौन सा सप्ताह मनाया गया? चलिए 20 से 26 सितंबर के मध्य वाणिज्यिक मंत्रालय के द्वारा कौन सा सप्ताह मनाया गया? यहाँ पर आंसर क्या होगा? तो वाणिज्यिक सप्ताह मनाया गया। क्या? वाणिज्यिक सप्ताह मनाया गया। ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर, यहाँ पर राइट हो जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है कि सितंबर 2021 में भारत सरकार ने मानसिक या शारीरिक रूप से दिव्यांग व्यक्तियों के पारिवारिक पेंशन के लिए आय सीमा कितने प्रतिशत तक बढ़ाया है? कितने प्रतिशत तक बढ़ाया है? तो 30 प्रतिशत तक बढ़ाया है। कितना? 30 प्रतिशत तक बढ़ा दिया। याद रखिए यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? आपका डी नंबर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने किस नाम से वरिष्ठ नागरिकों के लिए भारत की प्रथम अखिल भारतीय हेल्पलाइन की शुरुआत की है? चलिए बताइएगा कि भारतीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने किस नाम से वरिष्ठ नागरिकों के लिए भारत की प्रथम अखिल भारतीय हेल्पलाइन की शुरुआत किया है? इसका जो नाम है, ये नाम है एल्डर लाइन। क्या नाम है? नाम है एल्डर लाइन, नाम है एल्डर, ठीक है। इसका ऑप्शन बनेगा ए नंबर आपका राइट हो जाएगा। टोल फ्री नंबर लिख लीजिएगा जो कि आपका है यहाँ पर चौदह पाँच सौ सड़सठ। क्या हो जाएगा? चौदह पाँच सौ, चौदह पाँच सौ सड़सठ, ये टोल फ्री नंबर है इनका, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं कि प्रत्येक वस्तु प्रतीक्षा कर सकती है किंतु कृषि नहीं, यह कथन किसका है? प्रत्येक वस्तु प्रतीक्षा कर सकती है किंतु कृषि नहीं कर सकती है, ये कहा किसने था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। यहां पर आंसर बनेगा यहां पर ये नंबर, और आपके 1947 में कहा था। कब? आपके 1947 में ये शब्द कहा था। चलिए आगे बढ़ते हैं कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना किस वर्ष प्रारंभ हुई थी? प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना किस वर्ष प्रारंभ हुई थी? तो हमने बताया था एक मई। एक मई बताया था कि नहीं बताया था? हमने बताया था एक मई 2016 को, मतलब ऑप्शन जो बनेगा ए नंबर आपका हो जाएगा एक मई 2016। अच्छा एक पॉइंट ये बताइए, ये तो पहला चरण था, है ना, लेकिन दोबारा फिर से शुरुआत हुई। ये जो स्टार्टिंग हुई थी ये बलिया से हुई थी। कहां से? बलिया से की गई थी। लेकिन इसके बाद 2021 में और शुरुआत की गई है 2021 में, वो था प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 2.0। 2.0 जो स्टार्टिंग हुई है वो स्टार्टिंग हुई है 2021 में, लेकिन कहां से शुरुआत हुई है ये बता दीजिए। तो वो महोबा, बिल्कुल सही जवाब है। वो जो शुरुआत हुई है आपके महोबा से शुरुआत हुई है, 2.0 वाली महोबा से स्टार्ट हुई है, महोबा से, ठीक है, नोट करिएगा। अगला क्वेश्चन दिया है, गेहूं में प्रोटीन का प्रतिशत कितना होता है?
गेहूँ में प्रोटीन का प्रतिशत होता है आपके 12 परसेंट, इसका ऑप्शन बनेगा ए नंबर राइट हो जाएगा। ठीक है, लगभग आपका देखा जाए तो 8 से लेकर 15 परसेंट तक प्रोटीन होती है। पैंसठ से सत्तर परसेंट कार्बोहाइड्रेट होता है, पैंसठ से सत्तर परसेंट कार्बोहाइड्रेट होता है, एक परसेंट से दशमलव एक दस, एक से एक एक दशमलव पाँच परसेंट तक वसा होता है और दो प्रतिशत खनिज होता है। तो याद रखिए यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट पूछा जाता है आपसे कि गेहूँ कार्बोहाइड्रेट तो पैंसठ से सत्तर परसेंट, और पूछता है प्रोटीन तो आपको बताना है यहाँ पर बारह परसेंट या आठ से पंद्रह परसेंट, जो भी ऑप्शन में हो तो। अगला क्वेश्चन दिया है, भारत में कुल कितने गाँव हैं? तो चलिए बताइएगा भारत में कुल कितने आपके गाँव हैं? तो देखिए 2011 के जनगणना के अनुसार यहाँ पर कितने हो जाएँगे, यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा सी नंबर चौसठ जीरो तीन सौ नब्बे। ठीक है, ये रिपोर्ट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर 2018 में एक रिपोर्ट आपकी आई है, 2018 में एक रिपोर्ट आई है जिसमें से भारत में ग्रामीण जनसंख्या का जो प्रतिशत है वो आपका छाछठ प्रतिशत आपका है। कितना? ग्रामीण जनसंख्या जो आपकी है वो छाछठ प्रतिशत है, याद रखिएगा, ये 2018 की रिपोर्ट के अनुसार आपका दिया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन दिया है, उत्तर प्रदेश का मलिहाबाद किस लिए प्रसिद्ध है? उत्तर प्रदेश का मलिहाबाद जो है ये किस लिए प्रसिद्ध है? यहाँ पर 80 नंबर में, तो 80 का ऑप्शन आपका बनेगा कौन सा? ए नंबर, ये दशहरी आम हो जाएगा। क्या? दशहरी आम ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में पुरुषों से महिलाओं का अनुपात सर्वाधिक है? पुरुषों से महिलाओं का जो अनुपात है सर्वाधिक है, तो आपका ये है जौनपुर। क्या है? जौनपुर है, जहाँ पर कितनी महिलाएँ एक्स्ट्रा हैं, कितनी महिलाएँ एक्स्ट्रा हैं ये बताइएगा जल्दी से, और कुछ हम नहीं पूछेंगे क्योंकि ऐसे आपको हो सकता है ये पॉइंट याद रहे कि कितनी महिलाएँ एक्स्ट्रा हैं वहाँ पर, हजार पुरुषों में कितनी महिलाएँ एक्स्ट्रा हैं। चलिए तेईस, चौबीस, चालीस या बाईस क्या बनेगा? तो याद रहेगा चौबीस है, याद रखिए चौबीस महिलाएँ एक्स्ट्रा हैं। अब आपको याद रहेगा कि जौनपुर में यहाँ पर लिंगानुपात कितना है, दस सौ चौबीस है। अब आपको कभी भी भूलेगा नहीं, आपको याद रखिए चौबीस महिलाएँ क्या है, एक्स्ट्रा है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है कि अंबेडकर विशेष रोजगार योजना के अंतर्गत सामान्य श्रेणी के लाभार्थियों के लिए उपलब्ध इकाई लागत प्रतिशत अधिकतम आर्थिक सहायता धन जो आपके सब्सिडी में है वो कितना है? कितनी बार इस क्वेश्चन को हमने पढ़ाया है? देखिए क्वेश्चन जो आपका आंसर होगा वो 25 प्रतिशत होगा और यहाँ पर जो धनराशि है वो आपका 75 हो जाएगा। ऑप्शन बने आपका ए नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि कौन सी उपभाषा राज्य के पश्चिमी भागों जैसे रोहेलखंड और ऊपरी दोआब में बोली जाती है? रोहेलखंड और ऊपरी दोआब में जो बोली जाती है ये है आपकी खड़ी बोली होती है। कौन? ऑप्शन बी हो जाएगा, खड़ी बोली राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा आपसे N R E G P का पूर्ण रूप क्या होता है? N R E G P का पूर्ण रूप क्या हो जाएगा चौरासी नंबर में? चलिए इसका जवाब होता है राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी कार्यक्रम। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी कार्यक्रम ऑप्शन बनेगा, यहाँ पर आपका सी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि एक कृषि खेत के मापन की सर्वोत्तम विधि क्या होती है? एक कृषि खेत के मापन की सर्वोत्तम विधि क्या होती है? याद रखिए पचासी का ऑप्शन बनेगा ए नंबर, जरीब के द्वारा। क्या? जरीब के द्वारा ऑप्शन बने आपका ए नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि जिस समिति की संस्तुति पर देश में पंचायती राज को लागू किया गया, उसके अध्यक्ष आपके अध्यक्ष आपके कौन थे? उसके अध्यक्ष इनमें से कौन थे? तो अध्यक्ष थे आपके बलवंत राय मेहता, है ना? बलवंत राय मेहता समिति थी, जिन्होंने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी आपके उन्नीस सौ सत्तावन में। कब? उन्नीस सौ सत्तावन में अपनी रिपोर्ट आपकी सौंपी थी, ठीक है। चलिए, अच्छा यहाँ पर एक क्वेश्चन होता है, आप लोग जवाब दीजिएगा कि पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी किसे कहा जाता है। आप लोग देखते हैं कि आप लोग होशियार हैं कि नहीं, बताइएगा। यहाँ पर बताइए पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी किसे कहते हैं? पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी किसे कहते हैं? इस क्वेश्चन का जल्दी से जवाब दीजिएगा कि पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी किसे कहा जाता है। चलिए, बी आर अंबेडकर को बिल्कुल सही है, याद रखिएगा कि आपके we are sorry Ambedkar नहीं, V R Mehta, V R Mehta, V R Mehta जो आपके हैं, वी आर मेहता, तो याद रखिए अंबेडकर नहीं है, वी आर मेहता जो हैं उनको शिल्पी कहा जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखिएगा मेहता हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा पंचायती राज को के अंतर्गत स्वशासन की इकाई के रूप में संगठित किया गया है। यहां पर बताइए आपका जवाब इनमें से क्या हो जाएगा। पंचायती राज को के अंतर्गत स्वशासन की इकाई के रूप में संगठित किया गया, आ, तो यहां पर सत्तासी का ऑप्शन हो जाएगा आपका डी नंबर है। यह भारतीय संविधान का जो तिहत्तरवां संशोधन था, कौन तिहत्तर जो था वही तो था, ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका डी नंबर। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, यहाँ पर आ गया क्वेश्चन कि पंचायती राज से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है। सही नहीं है कुछ क्वेश्चन अच्छा इस प्रकार से दिया गया है, कह रहा पंचायती व्यवस्था भारतीय ग्रामीण जीवन का युगों से एक अभिन्न अंग रहा है। आ, कहीं ना कहीं कह सकते हैं बिल्कुल बात सही दी गई है। फिर दिया गया है कि तिहत्तरवां संशोधन 15 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी हुआ था। ये बताइए क्या ये अगस्त में हुआ था? क्या ये अगस्त में नहीं हुआ था, ये हुआ था 24 अप्रैल। क्या हुआ था? 24 अप्रैल को हुआ था। अब आपको याद आ गया होगा कि 24 अप्रैल को ही पंचायती राज दिवस मनाते हैं। क्या मनाते हैं भाई? तिहत्तर नहीं है, आप लोग तो छिहत्तर बताने शुरू कर दिए हैं। यहाँ पर पंचायती राज व्यवस्था आपकी 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी हुआ था, इसलिए 24 अप्रैल को ही क्या मनाते हैं? पंचायती राज व्यवस्था मनाते हैं, दिवस जो मनाया जाता है। तो आपका आंसर बी नंबर आपका गलत हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन तृणमूल का लोकतंत्र से संबंधित है। यहां पर बताइए कौन तृणमूल लोकतंत्र से संबंधित है। नवासी का ऑप्शन भी हो जाएगा पंचायती राज पद्धति है, ये आपके संबंधित तृणमूल लोकतंत्र से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि भारत के डकार आ रही है, चलिए बताइएगा कि भारत के योजना आयोग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपका सही है। योजना आयोग के बारे में पूछा गया है, तो देखिए नब्बे वाले में पहला पॉइंट दिया है, योजना आयोग का संविधान से कोई लेना देना नहीं था। बिल्कुल सही बात है भाई। कह रहा है योजना आयोग का संविधान में से कोई उल्लेख नहीं है, इसीलिए तो इसे गैर पंचायती व्यवस्था कहा गया है या गैर संवैधानिक व्यवस्था कहा गया है ना। पहला पॉइंट तो गलत हो गया।
फिर कह रहे हैं इसके उपाध्यक्ष एवं सदस्यों के लिए कोई निश्चित कार्यकाल नहीं होता है, ऐसा तो नहीं है भाई, कार्यकाल पांच वर्ष होता है। इसके सदस्य के लिए कोई निश्चित योग्यता निर्धारित नहीं है, भाई इसके लिए योग्यता भी निर्धारित आपकी की गई है। मतलब यहां पर जो आपका आंसर है वो आपका नब्बे का बनेगा, ए नंबर हो जाएगा। यहां पर ये वाला ऑप्शन गलत दिया गया है, ना कि डी वाला, ठीक है। इसका जो आंसर है वो आपका ए नंबर आपका गलत है, याद रखिएगा ए नंबर आपका है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, आर्थिक नियोजन विषय क्या है? यह बता दिए आर्थिक नियोजन विषय, आर्थिक नियोजन विषय है समवर्ती सूची में रखा जाता है। आर्थिक नियोजन समवर्ती सूची का विषय है। आर्थिक नियोजन का विषय को लेकर ही भारत सरकार ने योजना आयोग की स्थापना किया था। याद रखिए आर्थिक नियोजन विषय को लेकर ही भारत सरकार ने क्या किया था, योजना आयोग की स्थापना की थी। अगर क्वेश्चन पूछे कि नियो-, आर्थिक नियोजन विषय को लेकर सरकार ने कौन सी योजना की, तो योजना आयोग की स्थापना किया था। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, गेहूं में बौनेपन के लिए जीन कौन सा है? गेहूं में बौनापन हो जाता है, इसमें होता है नोरिन टेन। क्या है? नोरिन टेन है, याद रखिए नोरिन टे हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अगर मान लो अगर मक्के में बौनापन आ जाए तो वो क्या होता है? ये जो दिया गया है ये मक्का में बौनेपन के लिए है। अगर मक्का में बौनापन आता है तो वो होता है ओपेक टू होता है मक्के में बौनेपन के लिए, ठीक है। चलिए, और अगर मान लो अगर चावल में आ गया, डोन चावल में, तो ये जो आपका दिया गया है ये डोन चावल का है, डोन चावल में बौनापन है, ये आपका डोन चावल का बौनापन है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि भारत में कृषि मूल्य आयोग किस वर्ष में स्थापित किया गया था? भारत में कृषि मूल्य आयोग को जो स्थापित किया गया वो कब किया गया था? यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर उन्नीस सौ पैंसठ में। कब? उन्नीस सौ पैंसठ में गठित किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है ऑपरेशन फ्लड सेकंड का जो संबंध है वो आपके किससे है? ऑपरेशन फ्लड का जो संबंध है वो किससे है? ऑपरेशन फ्लड सेकंड, इसका संबंध क्या होगा? तो आपके दुग्ध आपूर्ति से है। किससे? दुग्ध आपूर्ति से। तो ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर यहां पर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सी खरीफ की फसल नहीं है? खरीफ की फसल नहीं है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है, यहां पर बताना है आपका जवाब क्या हो जाएगा। चलिए यहाँ पर देखो सर्व शिक्षा अभियान, सब पढ़े सब बढ़े, ये 2001 में था। सर्व शिक्षा अभियान सब पढ़े सब बढ़े, ये 2001 में हुआ था, इसका हो जाएगा तीन। साक्षर भारत मिशन ये 2009 में आया था, साक्षर भारत मिशन 2009 में आया था। Operation black board, operation black board ये आपका कब आया था? तो सत्तासी में आया था, ये आया था आपके सत्तासी में, तो इसका हो जाएगा आपका वन। राष्ट्रीय साक्षरता मिशन ये आया था उन्नीस सौ अट्ठासी में, तो इसका हो जाएगा आपका दो, तो बनेगा तीन चार एक दो, तीन चार एक दो पहले हो गया क्या इसका? तो ऑप्शन भाई ए नंबर ही यहां पर राइट हो गया। आगे बढ़ते हैं कि संगम योजना का उद्देश्य क्या है? संगम योजना का जो उद्देश्य है वो आपका कौन सा है? यहाँ पर सत्तानवे का जवाब दीजिएगा। तो संगम योजना का संबंध है कि विकलांगों की सहायता, क्या है? संगम योजना का जो संबंध है वो विकलांगों के कल्याण के लिए आपका किया गया है। जो विकलांग व्यक्ति हैं उनके कल्याण के बारे में योजनाओं की घोषणा की जाती है, जो कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को सरकार ने ये घोषणा किया था। कब? पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उन्नीस सौ छियानवे में इसकी घोषणा की गई थी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका? डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि पच्चीस सितंबर 2014 को भारत की आ, भारत की गई दीनदयाल अंत्योदय योजना संबंधित है। मतलब ये कह रहा है कि 24 सितंबर 2014 को 24 सितंबर 2014 को दीनदयाल अंत्योदय योजना संबंधित है, किससे संबंधित है? चलिए अट्ठानवे का जवाब दीजिएगा। तो अट्ठानवे का ऑप्शन हो जाएगा ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों में कौशल विकास से है। दीनदयाल अंत्योदय योजना का जो संबंध है वो ग्रामीण और जो शहरी क्षेत्र हैं वहां पर कौशल विकास से ये संबंधित याद रखिएगा, ठीक है ना। और आपको बताया गया था कि अगर ऐसी गतिविधियां को चलाई जा रही है तो पंद्रह हजार रुपए की आर्थिक सहायता देने का भी प्रावधान किया गया था, ये विकलांगों वाले में था। यहाँ पर जो आंसर आपका बनेगा वो आपका कौन सा हो जाएगा, ए नंबर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन दिया गया है कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा समाजवादी पेंशन योजना कब प्रारंभ की गई? समाजवादी पेंशन योजना जो प्रारंभ की गई थी ये की गई थी 28 जनवरी 2014 को। ऑप्शन सी हो जाएगा 28 जनवरी 2014 को की गई थी, ठीक है। चलिए और यहां पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा आपसे कि द ऑपरेशन ग्रीन परियोजना का उत्तर प्रदेश में शुभारंभ हुआ था। द ऑपरेशन ग्रीन परियोजना का उत्तर प्रदेश में जो शुभारंभ हुआ ये कब हुआ था, यहां पर आंसर बताइएगा हंड्रेड नंबर में। और हंड्रेड की अगर हम बात करते हैं तो आपका आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर 2001 में। क्या 2001 में, वो भी क्या 1 जुलाई 2001 में, 1 जुलाई 2001 में। तो इस प्रकार से आपका सी हो गया। टेस्ट पेपर कैसा रहा, मजा आया सभी को नहीं आया है, और कितना स्कोर गया है आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, ठीक है।